हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। Welcome to rapidcheck channel, जहाँ पे आपको मिलेंगे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी ऑटोमोबाइल अपडेट्स। तो आज मैं आपके लाया हूँ Renault Kiger का review. तो चलिए इसका review स्टार्ट करते हैं, जानते हैं कैसे ये गाड़ी और क्या-क्या Features हमको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। सबसे चीज़ मैं आपको बताऊं, यहाँ पे हमको की नहीं देखने को मिलेगी, स्मार्ट एक्सेस कार्ड देखने को मिलेगा, जिसके चार फंक्शन आप यहाँ से देख सकते हैं। Renault की ब्रांडिंग पीछे भी है, तो बहुत ही एक यूनिक सी चीज़ है ये। बात करें गाड़ी के हेडलाइट सेटअप के बारे में, तो LED DRLs, turn indicators, tri octa pure vision LED headlamps, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्योर विजन यहाँ पे लिखा हुआ है, फुल एलईडी है ये। साथ में बम्पर को भी आप देखेंगे काफ़ी स्टाइलिश बम्पर दिया गया है, क्रोम की ग्रिल है, Renault की ब्रांडिंग दी गई है यहाँ पे। फुल बम्पर का लुक आप यहाँ से देख सकते हैं। और दोस्तों मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको इस गाड़ी की जो हेडलाइट्स हैं वो किस गाड़ी से रिजेंबल होती हैं। बहुत ही फेमस गाड़ी है, बहुत ही एक्सपेंसिव कार है, उसके जैसी आपको यहाँ पे हेडलाइट्स देखने को मिलेंगी। इस गाड़ी का जो प्राइस है वो है 9.21 lakh, क्योंकि ये RXZ turbo dual tone variant है। अब जब RXZ की बात आ ही गई है तो RXZ क्या है? गाड़ी के अंदर दोस्तों मॉडल्स आते हैं। मॉडल्स हैं RXE, RXL, RXT, RXT option और RXZ। RXZ इसका टॉप मॉडल है और साथ में गाड़ी ड्यूअल टोन एक्सटीरियर के साथ आती है। अब यहाँ पे देख रहे हैं फुल ब्लैक कलर की रूफ है, तो ड्यूअल टोन एक्सटीरियर है। आर सिक्सटीन के डायमंड कट एलॉय व्हील्स हैं जो भी दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। RXZ की ब्रांडिंग यहाँ पे दी गई है, मॉडल की जो ब्रांडिंग होगी यहाँ पे दी जाएगी। ग्लॉस ब्लैक के electrically adjustable foldable ORVMs with turn indicators. Door handles जो है वो आपको बॉडी कलर में देखने को मिलते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं लॉक एंड अनलॉक को। बी पिलर पे आपको ब्लैक फिनिश देखने को मिलेगी। ये है आपकी फंक्शनल रूफ रेल, जिसके अंदर आप 50 केजी तक का वेट लोड कर सकते हैं। और ये आपकी साइड प्रोफाइल डायमेंशन आपको आपकी स्क्रीन पे मेंशन हो रहे होंगे। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 205 mm इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है, जो कि टाटा सफारी जितना है। तो आप देख सकते हैं कॉम्पैक्ट साइज एसयूवी है, लेकिन इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो आप ऑफ रोडिंग में इसको ले जा सकते हैं, आपकी गाड़ी नीचे से टच नहीं होगी। अब आते हैं गाड़ी के बैक प्रोफाइल में, तो आपको सी शेप के टेल लाइट्स देखने को मिलते हैं जो कि बहुत ज़्यादा स्टाइलिश हैं। Renault की ब्रांडिंग दी गई है यहाँ पे। ये हैं आपके रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, तीन सेंसर मिलेंगे आपको, एक सेंटर में और एक राइट हैंड साइड में। रियर में आपका स्किड प्लेट है सिल्वर कलर की। यहाँ पे आप देख सकते हैं रिवर्स पार्किंग कैमरा को Kiger की ब्रांडिंग भी दी गई है। इस तरह आप टर्बो की ब्रांडिंग देख सकते हैं। जो आप मॉडल लेंगे उस हिसाब से ये ब्रांडिंग चेंज होती है, मैं आपको फोटोज़ में डिस्प्ले कर दूंगा। यहाँ पे आपको रियर वाइपर देखने को मिलता है। और दोस्तों बैक से मुझे गाड़ी पर्सनली बेस्ट लगती है। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो हाई माउंट स्टॉप लैम्प, ये चीज़ जो है आप देखें ग्लॉस ब्लैक और नॉर्मल ब्लैक जो फिनिश है, इसका जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है। सिल्वर कलर की रूफ रेल्स देखें तो बहुत ही कॉन्ट्रास्टी लुक यहाँ पे देखने को मिलता है। 40 लीटर्स फ्यूल कैपेसिटी है इस गाड़ी की, फ्यूल टैंक की। और ये आप देख रहे हैं, मैं आपको बताया था तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हैं।
बूट स्पेस का हम बात करें तो गाड़ी के अंदर आपको देखने को मिलता है 405 लीटर्स का boot space. Rear parcel tray भी आप यहाँ से देख सकते हैं, ये है आपका बूट स्पेस। और 879 लीटर्स सीट फोल्डिंग के बाद इसकी बूट स्पेस कैपेसिटी हो जाएगी। आइसोफिक्स चाइल्ड सीट्स भी दी गई हैं, 60-40 स्प्लिट सीट्स हैं, 100% ये फोल्ड हो जाती हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इसका स्पेयर व्हील। इसका जो बूट है वो थोड़ा सा, इसका जो लिड है वो ऊंचा है, तो आपको सामान रखने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। वैसे बूट स्पेस काफ़ी ज़्यादा स्पेस है इसके बूट स्पेस में। शार्क फिन एंटीना देख रहे हैं जो कि ग्लॉस ब्लैक फिनिश में है। बात करते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में। दोस्तों रेनॉ की जो Kiger है वो दो इंजन में आती है, एक है आपका टर्बो और एक है आपका नॉर्मल इंजन। सबसे पहले टर्बो की बात करते हैं तो वो है आपका 1.0 litre turbo petrol engine, 3 cylinder में आता है 98.63 bhp और साथ में मैनुअल ट्रांसमिशन में उसका टॉर्क है 160 Nm और एक्सट्रॉनिक CVT गियरबॉक्स में उसका टॉर्क है 152 mm। दूसरा आपका 1.0 लीटर का energy petrol engine, 3 cylinder है वो भी 71 bhp, 96 newton metre of torque, manual और Easy-R automatic manual transmission में वो आता है। गाड़ी के अंदर काफ़ी सारे मोड्स आते हैं, उसके बारे में हम अंदर चल के बात करेंगे। 18 से 20 का एवरेज आपको सिटी में देखने को मिल जाएगा। साथ में अब बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर की, बैठने में कितनी कंफर्टेबल है और दिखने में कितनी कंफर्टेबल है। ये मैं आपको फिर से दिखाना चाहता हूँ कि इसकी ऊपर से बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है देखने में। ये यहाँ पे आपको आप ओपन करेंगे तो आपको ऑल ब्लैक इंटीरियर्स देखने को मिलेंगे। Door handles gloss black finish में दिए गए हैं। यहाँ भी आपको एक पैटर्न सा देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही अच्छा देखने में लगता है। पावर विंडो का स्विच है और इस तरफ आप सैटिन क्रोम फिनिश देख सकते हैं। इस तरफ मैं आपको दिखाऊं तो आपका बॉटल होल्डर का स्पेस है और स्पीकर का कटआउट है। चलिए अब अंदर बैठते हैं और जानते हैं कितना स्पेस और कितनी कंफर्टेबल ये गाड़ी है। तो यहाँ से हम अंदर बैठ के देखते हैं। तो ये जो आगे वाली सीट है मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट कर रखी है, तो आपको enough amount of leg space देखने को मिल जाता है। गाड़ी की हाइट अच्छी है, ग्रैब हैंडल भी दिया गया है। ये है आपकी लाइट्स, लाइट और अंदर एलईडी हो सकती थी। और यहाँ से आप देख सकते हैं बम्प बिल्कुल नहीं है, रियर में एसी वेंट्स भी हैं, देख सकते हैं आप। 12 वोल्ट का सॉकेट। बम्प नहीं होने की वजह से तीन लोग आराम से यहाँ पे बैठ जाएंगे, बिल्कुल फ्लैट इसका फुट है। और ये आप देख सकते हैं इसका कप होल्डर्स और रियर का आर्मरेस्ट। इसके जो हेडरेस्ट हैं उसके ऊपर भी काफ़ी अच्छा डिज़ाइन बनाया हुआ है। सीट्स आप देख सकते हैं कितनी दिखने में अच्छी लगती हैं। फैब्रिक सीट्स हैं, लेदर नहीं है दोस्तों ये, लेकिन फ्लैट होने की वजह से तीन लोग आराम से बैठ जाएंगे। फुल ब्लैक इंटीरियर होने की वजह से आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये छोटा इंटीरियर, पर नहीं दोस्तों, आप बैठ के देखेंगे तो आपको पता चलेगा इसमें बहुत ज़्यादा स्पेस है। ये है इसका फुल डैशबोर्ड का लुक। आगे चलते हैं और इन सब के बारे में हम आगे बात करेंगे।
करते हैं इसके डोर को अनलॉक। ड्राइवर साइड डोर को अनलॉक करेंगे तो यहाँ भी आपके हैं फुल ब्लैक के इंटीरियर्स और यहाँ पे आपको एक हैंडल देखने को मिलेगा। आप जब इसके डोर को बंद करेंगे तो ये भी एक अच्छी जगह पे प्लेस है। इलेक्ट्रिकल एडजस्टिंग फोल्डेबल ORVMs के कंट्रोल्स हैं, चारों पावर विंडोज़ हैं, ऑटो डाउन है इसकी ड्राइवर वाली विंडो। इनफ एक लीटर की बॉटल आराम से आ जाएगी। स्पीकर का कटआउट भी दिया गया है। ड्राइवर की जो सीट है दोस्तों वो भी आपको हाइट एडजस्ट के साथ देखने को मिलती है। यहाँ से आप हेडलाइट को जो मैनुअल लेवलिंग करना चाहते हैं वो यहाँ से आप कर सकते हैं और इस तरफ से आप बोनेट को भी ओपन कर सकते हैं। तो अंदर बैठते हैं अब और जानते हैं कैसी है गाड़ी और कितना कंफर्टेबल और कितने सारे फीचर पैड। मैं आपको बताया था ये काफ़ी अफोर्डेबल है। इस प्राइस में आपको ऐसे फीचर्स किसी और गाड़ी में नहीं देखने को मिलेंगे। अब मैं आपको बताऊंगा कैसे फीचर्स देखने को मिलते हैं। ये इसका कार्ड जो कि मुझे अच्छा लगता है देखने में, की नहीं है इसके साथ कार्ड देखने को मिलता है, एक बहुत ही डिफरेंट चीज़ है। स्टार्ट एंड स्टॉप बटन है, इसके चारों तरफ भी एक सिल्वर फिनिश दी गई है। ये है आपका Fully Digital इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इस सेगमेंट में किसी गाड़ी में अभी तक Fully Digital इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर नहीं आया है, जो कि अब यहाँ पे देख रहे हैं। और मोड्स के हिसाब से रिकॉन्फ़िगर भी होता है दोस्तों। ये मैं आपको बताऊंगा कौन से मोड में क्या क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। बाकी सारे जो नॉर्मल फीचर्स हैं, ट्रिप मीटर वगैरह सब आपको टैकोमीटर सब देखने को मिलता है। डोर ओपन का भी जो साइन है वो भी देखने को मिलेगा। अब ये नॉर्मल मोड में है तो ब्लू सा शेड आपको देखने को मिल रहा है। राइट हैंड साइड पे आपका फ्यूल का इंडिकेटर भी है। अलग मोड में अलग तरीके से रिस्पॉन्स करेगा। क्लीन एयर यहाँ पे ब्रांडिंग दी गई है, इसका मतलब आपको यहाँ पे पी एम टू पॉइंट फाइव का एयर फिल्टर देखने को मिलेगा। लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील है, लेदर रैप की क्वालिटी आप देख सकते हैं। टिल्ट फंक्शन के साथ ये स्टीयरिंग व्हील आएगा। ये हैं आपके वाइपर कंट्रोल्स और ये हैं आपके लाइट्स के कंट्रोल। अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील की, तो ग्लॉस ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है। ये है आपके मीडिया के सारे कंट्रोल्स जिसमें आपका वॉइस का कमांड भी आता है। और यहाँ से आप कर सकते हैं इसके एम I D को कंट्रोल, जो कि आप यहाँ से देख रहे हैं। मैं आपको एम I D control करके दिखा देता हूँ। तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी कि हर एक गाड़ी को अब इस प्राइस रेंज में एक डिजिटल मीटर देना चाहिए। प्लास्टिक्स का यूज़ किया है गाड़ी में, लेकिन अच्छी क्वालिटी के प्लास्टिक्स का यूज़ किया गया है। आप यहाँ से देख सकते हैं इसका फुल लुक। अब बात करते हैं इसके म्यूज़िक सिस्टम की। तो गाड़ी के अंदर आपको 8 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलता है, जो जो कि फुल टच से काम करता है। इवन जो इसका होम बटन है, सेटिंग्स वाला है, वॉल्यूम अप एंड डाउन है, सब कुछ टच है। साथ में इस गाड़ी के अंदर थ्री डी साउंड है आर्कमीज़ की। आर्कमीज़ वही कंपनी है जो हुंडई के सारे म्यूजिक सिस्टम बनाती है, 4 स्पीकर 4 ट्विटर, तो आवाज़ तो ऑब्वियसली इसकी अच्छी होगी ही। गाड़ी में आपको सबसे अच्छी चीज़ वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले देखने को मिलता है। इस प्राइस में बहुत ही कम ऐसी गाड़ी हैं जो wireless Android Auto Apple CarPlay को सपोर्ट करती हैं।
मुख्यमंत्री कोविड 19 परिवार आर्थिक सहायता योजना।
साथ में ड्राइविंग इकोनॉमिक्स सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा।
आप यहाँ से इसकी सारी सेटिंग्स को देख सकते हैं अच्छे से। बाकी जो ब्लूटूथ, यूएसबी ऑक्स, ये सब तो आपको देखने को मिलेगा ही। आप इसका एक बार डिज़ाइन देख सकते हैं अच्छे से। ये आपके एसी वेंट्स, यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं, ये है आपका हैजार्ड लाइट का बटन। यहाँ से लॉक या अनलॉक कर सकते हैं इसके चारों डोर्स को। और ये आपका एसी, ये भी आपको Fully Digital में देखने को मिलेगा। साथ में इसकी जो डिस्प्ले है वो भी आपकी इंफोटेनमेंट सिस्टम में आएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं टेम्परेचर का भी डिस्प्ले है। तो ये चीज़ मैं आपको बताया था, यही जो चीज़ें हैं ये एक फुली फीचर पैक्ड गाड़ी है। ये सारी चीज़ें और गाड़ियों में आपको नहीं देखने को मिलेंगी। छोटी छोटी चीज़ें लेकिन मैटर करती हैं ये। ये आपका एसी का स्विच है, स्विच भी बहुत ही डिफरेंट टाइप के आप देख सकते हैं, ऑटोमेटिक, फुल ऑटोमेटिक एसी है ये। इसमें दोस्तों वायरलेस चार्जर का भी ऑप्शन आता है, वो आपके स्मार्ट पैक्स हैं, उसके लिए आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। लास्ट में मैं डाल दूंगा कौन कौन से पैक्स आते हैं इसके साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं यूएसबी का पोर्ट और इस तरफ भी आपको ग्लॉस ब्लैक की फिनिश देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपका आता है वायरलेस चार्जर, इस 12 वोल्ट के सॉकेट में कनेक्ट हो जाता है। 5 speed manual transmission gear box है। 5 स्पीड का मतलब ये है 160 न्यूटन मीटर स्टॉक वाली गाड़ी, क्योंकि ये टर्बो में मैनुअल ट्रांसमिशन आता है। रिवर्स पार्किंग सेंसर है और कैमरे के साथ। और इसको भी आप देख सकते हैं, रियर असिस्ट है आपका। ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट को अपने हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हैं। अब गियर की क्वालिटी आप देख सकते हैं, ग्लॉस ब्लैक की फिनिश है, साथ में क्रोम भी ऊपर की तरफ दिया गया है। यह है आपकी एम्बिएंट लाइट का स्विच, यहाँ पे एक लाइट जलती है, एक आपकी यहाँ पे जो ग्रैब हैंडल है उसके नीचे लाइट जलेगी, आप यहाँ से देख सकते हैं। और इस तरफ भी आपकी लाइट जलेगी, ये भी आप देख सकते हैं। तो ये चीज़ भी अच्छी है, अपने हिसाब से आप कंट्रोल करें, जब चलाना चाहें तब इसको ऑन कर दें, तब इसको ऑफ कर दें। ये है आपका मल्टी स्विच मोड्स। और दोस्तों इसके जो मोड्स हैं वो एक्चुअल में काम करते हैं, ऐसा नहीं है कि डमी मोड्स हैं। इको, स्पोर्ट और नॉर्मल तीन मोड में आती है गाड़ी। साथ में हैंडलिंग और राइड क्वालिटी दोनों में फ़र्क पड़ेगा आप इस मोड्स को स्विच करेंगे। ये है आपका इको, ये है स्पोर्ट। स्पोर्ट में आपने देखा कि पावर और टॉर्क पे सबसे ज़्यादा ध्यान है, इको में आपका एवरेज पे ध्यान है, और नॉर्मल में ये टाइम और क्लॉक आ जाएगी और साथ में एवरेज का डिस्प्ले आ जाएगा। तो वही है, फुल रिकन्फिगरेबल है और आपके हिसाब से, आपके ड्राइविंग पैटर्न के हिसाब से ये चीज़ें आपको डिस्प्ले करेगा। स्पोर्ट में आपको फुल टॉर्क चाहिए तो टॉर्क का आपको मीटर देखने को मिलेगा। यहाँ भी आप देख सकते हैं फुल ग्लॉस ब्लैक की फिनिश दी गई है, बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पे देखने में। इसको आप ओपन करेंगे, यहाँ पे आप कप होल्डर्स लगवा सकते हैं, वो आपका एसेसरी पैक में ऑप्शन आता है। यहाँ भी आपका स्टोरेज स्पेस है। स्टोरेज की दोस्तों कोई कमी नहीं है गाड़ी के अंदर। जो कैबिन का टोटल वॉल्यूम है वो है 29 लीटर्स और यहाँ पे आपको एक फुली फ्लोटिंग डिज़ाइन देखने को मिलता है। आप देखते हैं फुल कैबिन जो है एक फुली फ्लोटिंग डिज़ाइन में, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेश पैटर्न, एक दो आपको ग्लो बॉक्स देखने को मिलते हैं। मैं आपको बताया था कैबिन स्टोरेज की कोई भी कमी नहीं है, अच्छे खासे डीप इसके ग्लोव बॉक्सेस हैं। यहाँ पे जो मिरर है ये थोड़ा सा और अच्छा हो सकता था। Day and night I I V M वाला मिरर है, लाइट्स हैं और इस तरफ देख सकते हैं इसके मिरर को, और इस तरफ भी आपको एक मिरर देखने को मिलता है। तो ये है Renault Kiger का फुल डैशबोर्ड का लुक। मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपको ये फीचर पैड और एक Affordable Compact SUV कैसी लगी। अब बात करते हैं इसकी सीट्स के बारे में। तो इसकी जो फ्रंट सीट्स हैं वो तो लाजवाब हैं, आपका जो स्पेस है वो बहुत बढ़िया है, अंडर थाई सपोर्ट अच्छा है, लंबर सपोर्ट अच्छा है, लॉन्ग ड्राइव में आपको बहुत मज़ा आएगा, बिल्कुल आप सीट्स में चिपक के बैठेंगे। आपको यहाँ पे भी क्विल्टेड एम्बॉस सीट अपहोल्स्ट्री देखने को मिलती है। अब मैं बात करते हैं इसके कौन कौन से कंपेटिटर्स हैं। कंपेटिटर्स हैं Kia Sonet, X U V three hundred, Nissan Magnite, Tata Nexon, Vitara Brezza, Hyundai Venue और टोयोटा अर्बन क्रूजर। गाड़ी के प्राइस की बात करें तो प्राइस स्टार्ट होता है 5.64 लाख रुपीस से, जाता है 10.09 लाख रुपीस तक। यहाँ पे आप इसका जो प्राइस और ईएमआई वगैरह सब देख सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं इसकी एसेसरी को, जितने भी एसेसरी पैक्स हैं वो आपको स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं गाड़ी के सेफ्टी Features की। तो गाड़ी बनी है हाई टेंसाइल स्टील बॉडी से with anti roll bar, ABS, EBD, speed sensing door lock, दो एयरबैग, साथ में दो साइड एयरबैग्स, मतलब टोटल चार एयरबैग आते हैं, seat belt with door limiter and pretensioners. तो ये सारी बातें तो हो गई इसके Features की, इंटीरियर कैबिन की। मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपको ये गाड़ी कैसी लगी। छः कलर में गाड़ी आती है, सब आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। प्राइस मैंने बता ही दिया है 5.64 लाख रुपीस से जाता है 10.09 लाख रुपीस तक। इस मॉडल का प्राइस है 9.21 lakh rupees, dual tone में आती है गाड़ी। कैसे को गाड़ी कमेंट सेक्शन में बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाए बिना कहीं मत जाइएगा ऐसी वीडियोस और देखने के लिए।